तो दोस्तों वैसे तो फाइनेंशियल ईयर 2020-21 का सेशन एंड हो चुका है और न्यू सेशन 2021-22 अब स्टार्ट हो चुका है, लेकिन फिर भी आगे आने वाले दो या तीन महीने तक आपको जो प्रीवियस ईयर एंड हुआ है 2020-21 का, उसकी भी ज़रूरत आगे आने वाले टाइम तक आपको ज़रूरत उसकी बनी रहेगी। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो या फिर आपने जस्ट अभी अकाउंटिंग जॉब की शुरुआत करी है या फिर आप लास्ट वन ईयर से किसी कंपनी में अकाउंटिंग की जॉब कर रहे हो, तो ये आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि अभी आपको आपके सीनियर, आपके बॉस आपको जो प्रीवियस ईयर एंड हुआ है 2020-21 का, उसी से रिलेटेड आपको काफ़ी सारे वर्क करने को बोले जाएंगे। जैसे कि आपको किसी कस्टमर को उसका जो पार्टी का स्टेटमेंट है उसको आपको ईमेल करना है या फिर उसको आपको प्रिंट आउट देना है, या आपके पास जो आपके सप्लायर हैं उनसे आपको स्टेटमेंट मंगवानी है और स्टेटमेंट मंगवाने के साथ आप अपनी बुक्स के साथ उसे टैली भी करोगे। इंटरेस्ट का आपको जमा खर्च भी करना पड़ेगा, इंटरेस्ट की एंट्री भी आपको करनी पड़ेगी। यानी कि 2020-21 से रिलेटेड काफ़ी कुछ ऐसे पेंडिंग वर्क है जो आपको करने के लिए बोले जाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो हम प्रैक्टिकली इस बात पर डिस्कस करेंगे भी आपको अभी 2020-21 के कौन कौन से ऐसे वर्क है जो आपको अभी करने पड़ेंगे। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल रहने वाली है एक नए अकाउंटेंट के लिए, एक टेली के नए स्टूडेंट के लिए। तो वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखना। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके के प्रैक्टिकल और नॉलेजेबल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के ये वीडियो। तो दोस्तों जैसा कि आपने इस वीडियो के थंबनेल पे देखा होगा भी आपके बॉस ने, आपके सीनियर ने आपको एक किसी पार्टी का आपको नाम लिया जाएगा भी उस पार्टी का आपको एक चार दो हज़ार बीस से लेके इकतीस मार्च 2021 तक उसका कितना इंटरेस्ट बनता है। अगर इंटरेस्ट बनता है तो इंटरेस्ट की एंट्री करने के बाद में पूरा स्टेटमेंट उस कस्टमर को आपको ईमेल करना है या फिर आपको व्हाट्सअप करने के लिए बोला जा सकता है या फिर आपको उसका प्रिंट आउट निकाल के कोरियर करवाने के लिए भी बोला जा सकता है। दोस्तों उसकी एंट्री हम किस तरीके से बोलेंगे, किसको किस स्टेटमेंट किसको बोला जा रहा है, ब्याज का जमा खर्च किसको बोला जा रहा है, किस तरीके से हम ब्याज को देखेंगे, ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो के एंड तक आप। तो दोस्तों अब मान लीजिए मेरे पास एक कस्टमर है, मेरे पास ये कंपनी है, इस कंपनी में मैंने यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2020-21 का वर्क किया हुआ है। तो दोस्तों आपने फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के अंदर कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ किया है वो कोई मैटर नहीं रखता, क्योंकि जो हम प्रैक्टिकली हम सीखने वाले हैं वो सभी सॉफ्टवेयर में सेम होती है और आज हम अलग-अलग सॉफ्टवेयर में उन सबको प्रैक्टिकल के साथ करके भी देखेंगे।
तो दोस्तों अब मान लीजिए आपके बॉस ने बोला भी एक आपके पास कंपनी है करंट एड्रेस, उसका आपको 31 मार्च 2021 तक का पहले तो ब्याज देखना है और ब्याज देखने के बाद जितना ब्याज उसका बनता है तो उसकी एंट्री करने के बाद में उस पार्टी को स्टेटमेंट देना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम एक करंट एड्रेस हमारे पास है, उसकी स्टेटमेंट हम यानी कि उसका जो जितना भी ट्रांजैक्शन हमने किए वो हम देखेंगे। तो ट्रांजैक्शन देखने के लिए दोस्तों हम टैली के, अगर आप टैली सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो तो आपको गेटवे टैली पे आके डिस्प्ले पर आना होगा, उसके बाद आपको अकाउंट्स बुक पर आना होगा और उसके बाद में लेजर पर, और इसमें हम सेलेक्ट करेंगे करंट एड्रेस। तो करंट एड्रेस की ये सारी ट्रांजैक्शन आ चुकी है। इसमें हमने सेल भी किया हुआ है और कुछ उस कस्टमर की हमारे पास रिसिप्ट भी आई हुई है। और ये जो स्टेटमेंट है हम 1 अप्रैल 2020 से लेकर 31 मार्च 2021 तक का देख रहे हैं। दोस्तों ये तो था सब कुछ उसकी ट्रांजैक्शन जो हमने सेल की थी और सेल के बदले में जो हमारे पास कस्टमर की पेमेंट हमें रिसीव हुई है। और अब हम इसका देखते हैं कितना ब्याज कितना बनता है, उसके बाद में इसकी ब्याज की एंट्री करना भी सीखेंगे। तो दोस्तों ब्याज को देखने के लिए हम वापस गेटवे ऑफ टैली पर आएंगे, डिस्प्ले पर हम आएंगे और डिस्प्ले पर आने के बाद स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स करवाएंगे। उसके बाद हम इंटरेस्ट कैलकुलेशन सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में लेजर। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक करंट एड्रेस का एक लेजर है और उसको मैंने इंटरेस्ट उस पर एक्टिवेट किया हुआ है। करंट एड्रेस को ओपन करेंगे तो अब आप देख रहे हो यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन है, दोस्तों आपको सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना भी आप तक जो पीरियड है वो कितना शो हो रहा है। तो अभी मेरे पास 1 अप्रैल 2020 से लेके 31 मार्च 2021 शो कर रहा है और उसका जो टोटल इंटरेस्ट की जो अमाउंट है वो आ रही है तेरह हज़ार तीन सौ इकतालीस रुपये और नाइन्टी सेवन पैसा, यानी कि टोटल इंटरेस्ट है ये पूरे साल का है। तो इसका जो इंटरेस्ट है अब इस पार्टी के खाते में डेबिट हमें करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसकी एंट्री हम किस प्रकार करेंगे, सबसे पहले हम इस अमाउंट को नोट कर लेंगे और नोट करने के बाद इसकी एंट्री हम करते हैं। तो एंट्री करने के लिए दोस्तों हम जाएंगे वापस हमारे अकाउंटिंग वाउचर में और वाउचर में जाने के बाद हम अब यूज़ करेंगे जर्नल वाउचर को, यानी कि F7। तो F7 को हम करेंगे तो यहाँ पर हम टाइप भी कर देंगे इंटरेस्ट और अब यहाँ पे बाई यानी कि अब डेबिट करना। दोस्तों ये एंट्री जो हमें करनी है वो 31 मार्च 2021 में करनी है और डेबिट हम करेंगे उस कस्टमर को, यानी कि जिससे हमें ब्याज लेना है। तो करंट एड्रेस को हम सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में जितनी इसकी अमाउंट थी उस अमाउंट को हम यहाँ पर डेबिट करेंगे। तो दोस्तों ये जो अमाउंट है अब आप पे डिपेंड करता है, आप अपने सीनियर के साथ इस बात पर भी कंसल्ट करोगे भी जो जितना अमाउंट इंटरेस्ट आपका जो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर शो कर रहे हैं उतना ही दिखाना है या फिर राउंड फिगर के साथ शो करना है। जैसा कि तेरह हज़ार तीन सौ इकतालीस रुपये और नाइन्टी सेवन पैसा आ रहा है, तो अगर आप तेरह हज़ार तीन सौ चालीस रुपये करना चाहते हो, तेरह हज़ार तीन सौ दस बीस या तेरह हज़ार तीन सौ जितना भी आप राउंड फिगर के साथ करना चाहते हो तो वो आप अपने सीनियर के साथ एक बार कंसल्ट जरूर कर लेना। तो मैं एक बार प्रैक्टिकली के लिए जितना इंटरेस्ट टैली सॉफ्टवेयर ने शो किया था उसकी एंट्री हम कर रहे हैं।
एंटर करेंगे और उसको हम रखेंगे ऑन अकाउंट में और उसके बाद में टू। अब हमें यहाँ पे एक लेजर बनाना पड़ेगा इंटरेस्ट का, यानी कि अब इंटरेस्ट हमारे लिए रिसीव है तो हम इंटरेस्ट अकाउंट इंटरेस्ट के लिए हम यहाँ पे एक लेजर क्रिएट कर लेंगे इंटरेस्ट रिसीव्ड का, और ये हमारे लिए एक इनडायरेक्ट इनकम है तो हम इनडायरेक्ट इनकम में रखेंगे। जीएसटी इस पर किसी प्रकार की एप्लीकेबल नहीं है तो इसे हम नॉट एप्लीकेबल रखेंगे और टीडीएस को भी हम नॉट एप्लीकेबल रखेंगे। कंट्रोल ए के साथ इसे एक्सेप्ट करेंगे। तो इस तरीके से हम इसकी एंट्री करेंगे और यहाँ पर हम इसका नरेशन भी टाइप कर देंगे भी इंटरेस्ट ईयरली, जो भी आप नरेशन देना चाहो, और इस वाउचर को करेंगे एक्सेप्ट। अब हम उस पार्टी का जो लेजर है वापस शो करेंगे। तो दोस्तों अब आपके सामने ये अलग अलग टाइप की लैंग्वेज बोली जा सकती है, भी पार्टी का स्टेटमेंट आप भेजो, या फिर आपके पास ये बोला जा सकता है भी पार्टी के साथ जितनी भी ट्रांजैक्शन करिए वो सारी की सारी ट्रांजैक्शन आप कस्टमर को मेल कर दो, यानी कि कुछ भी वर्डिंग बोला जा सकता है, लेकिन उनका जो सभी का रिजल्ट आना वो एक ही होता है, भी उस कस्टमर के साथ जो भी हमने लेन देन किया है उसको देखना है, उस, उस जो भी किया है उस पार्टी को सेंड करना है। तो उस रिपोर्ट को देखने के लिए हम सेम डिस्प्ले पर आएंगे, अकाउंट्स बुक पर आएंगे और लेजर पर आएंगे। अब लेजर में से हम उस पार्टी को सिलेक्ट करना है जिस पार्टी के लिए हमें बोला गया है। तो हम इसके लिए वापस पीरियड यहाँ सेलेक्ट करेंगे एक चार दो हज़ार बीस से लेके और इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक का। तो दोस्तों अभी देख ले हमने जो एंट्री हमने करी थी इंटरेस्ट की, अब वो एंट्री भी इस अमाउंट के साथ में आ चुकी है स्टेटमेंट में और डेबिट अमाउंट में, डेबिट के कॉलम में शो हो गई है। तो इस तरीके से अब ये जो अमाउंट है, इसके जो टोटल अमाउंट है वो तिरसठ हज़ार नौ सौ इक्यानवे रुपये और नाइन्टी सेवन पैसा इसका टोटल क्लोजिंग बैलेंस है जो कि हमने इसे लेना है। तो दोस्तों इसकी एंट्री अगर आप अब इसे हम करना है स्टेटमेंट पार्टी को मेल करना है, तो पार्टी को मेल करने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, एक्सपोर्ट करेंगे इस स्टेटमेंट को। तो अब एक्सपोर्ट करने के लिए दोस्तों आपके पास अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर कोई भी हो, सभी सॉफ्टवेयर ये, ये ऑप्शन जब एक्सपोर्ट करने का प्रोवाइड करवाती है। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो टैली सॉफ्टवेयर में आपको इस साइड में यहाँ पर नजर आ रहा है। अगर आप कोई बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो तो हम बिजी को अगर किसी पार्टी का स्टेटमेंट अगर हम देखते हैं तो डिस्प्ले पर हम आएंगे, अकाउंट्स बुक पर आते हैं, लेजर पर आते हैं और उसके बाद में सारा लेजर है जो सिलेक्ट करते हैं। उस बात के हम जो भी हमने लेजर जो सिलेक्ट करना होता है उस लेजर को हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं और स्टेटमेंट देखेंगे। तो अब यहाँ पर देख रहे हो, अगर यहाँ से अगर हमें एक्सपोर्ट करना हो तो इसकी भी शॉर्टकट एल्ट ई हम यूज़ कर सकते हैं। तो आपके सामने इस तरीके से एक्सपोर्ट रिपोर्ट डाटा का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों ये हर सॉफ्टवेयर में हो सकता है, लेकिन इसकी जो शॉर्टकट कमांड है वो अलग-अलग हो सकती है। आप देख सकते हो अभी बिजी सॉफ्टवेयर में इसका जो शॉर्टकट ऑप्शन है यहाँ पर ऊपर दिया हुआ है और इसका हम एल्ट ई के साथ शॉर्टकट यूज़ कर सकते हैं। तो हर सॉफ्टवेयर में कुछ सॉफ्टवेयर यहाँ भी हो सकता है, नीचे फुटबार में भी हो सकता है, हेडर में भी हो सकता है, ये कोई मैटर नहीं करता। और अब हमें इस स्टेटमेंट को पीडीएफ फाइल इसकी तैयार करनी है। तो पीडीएफ फाइल तैयार करने के लिए हम जाएंगे एल्ट ई हम यूज़ कर सकते हैं, या फिर हम इस एक्सपोर्ट जो यहाँ पे बटन दिया है इस पर हम भी क्लिक कर सकते हैं।
मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आपके सामने यहाँ पे एक इस तरीके का एक विंडो ओपन होगा और इस विंडो में ऊपर सबसे पहले आपको ऑप्शन दिखने मिलेगा डिफ़ॉल्ट ऑल लैंग्वेज। आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट ऑल लैंग्वेज ही रखनी है। अब यहाँ पर इसको बैक स्पेस आपको दबाना है कीबोर्ड से। तो जैसे आप बैक स्पेस दबाओगे तो आप इस ऑप्शन पर आ जाओगे लैंग्वेज पे और उसके बाद इंटर प्रेस करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा फॉर्मेट। तो अब इस फॉर्मेट में आप कई फॉर्मेट में इस जो स्टेटमेंट है एक्सपोर्ट कर सकते हो, आप एक्सेल में भी कर सकते हो, एचटीएमएल के साथ कर सकते हो, जेपीजी फॉर्मेट में कर सकते हो और पीडीएफ में भी कर सकते हो। एक्सएमएल डाटा, एएससीएस के कॉमन डेलीमेट में भी हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके के साथ काफ़ी सारे अलग अलग अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है जो ये सुविधा देते हैं भी आप कौन से फॉर्मेट में एक्सपोर्ट करते हो। लेकिन हमें पीडीएफ के लिए बोला जाएगा तो हम इसमें से सेलेक्ट करेंगे पीडीएफ को, पीडीएफ करेंगे और उसके बाद में आपके पास ऑप्शन आएगा एक्सपोर्ट लोकेशन का, यानी कि अब आपकी जो पीडीएफ फाइल है जो सेव होने जा रही है वो इस लोकेशन पर जाकर सेव होगी। यानी कि अब आपके सिस्टम में जो डी ड्राइव है, डी ड्राइव के अंदर एक टैली का फोल्डर बना हुआ है, उस टैली के अंदर एक सब फोल्डर बना हुआ है Tally dot E R P nine के नाम से। इंटर प्रेस करेंगे। अब यहाँ पर इस आउटपुट फाइल का नाम, दोस्तों ये बहुत एक इंपॉर्टेंट है, इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखना। यानी कि अब जो फाइल एक्सपोर्ट होएगी वो टैली डॉट पीडीएफ के नाम से सेव हो रही है, जबकि हमें चाहिए हम जिस लेजर का स्टेटमेंट पार्टी को भेज रहे हैं उसके नाम से हम इस पीडीएफ का फाइल नाम दे दें। तो हम यहाँ पे टैली को हटा के यहाँ से करण ट्रेडर्स डॉट पीडीएफ यहाँ पर टाइप कर देंगे ताकि आपको सुविधा रहे सर्च करने के लिए। और उसके बाद में आपको पेज साइज ए फोर रहेगा और उसके बाद में अलग अलग ऑप्शन आपसे पूछते जाएंगे। और उसके बाद में एक ऑप्शन यहाँ से पूछा जाएगा ओपन एक्सपोर्टेड फाइल, यानी कि जो फाइल एक्सपोर्ट होएगी उस वो ऑटोमेटिक ओपन हो जानी चाहिए क्या। तो ये आप पर डिपेंड करता है आप उसको ओपन करके देखना चाहते हो या नहीं देखना चाहते। तो मैं इसको यस करूंगा, ओपन हो जाएगी। और उसके बाद में काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर भी आपके पास बॉस आपको ये भी बोला जा सकता है भी उसकी इन्वेंट्री डिटेल भी आपको यस करवानी है। उसके बाद में उसका जो बिल वाइज डिटेल है वो भी इसका शो होना चाहिए। उसका जो नरेशन आपने कोई टाइप किया किसी वाउचर में तो वो भी उस स्टेटमेंट के अंदर शो होना चाहिए। तो जो जो आपको ऑप्शन बोला जाए उसमें से आप इनको यस आप कर सकते हो, इन्वेंट्री डिटेल आप कर सकते हो, बैंक डिटेल भी आप कर सकते हो, वाउचर नंबर आल्सो यस है ही ऑलरेडी, नरेशन को करना चाहो तो नरेशन को यस कर सकते हो, जो भी आपको फंक्शन इसमें से चाहिए। और मेथड ऑफ बैलेंसिंग में ईयरली हम सेलेक्ट करेंगे और इसको करेंगे यहाँ से एक्सपोर्ट। तो दोस्तों जैसे हम एक्सपोर्ट करेंगे तो कुछ एक सेकंड में जो पीडीएफ है वो हमारे सामने एक्सपोर्ट होके ऑटोमेटिक ही ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर ये करंट ट्रेडर्स की जो फाइल है ये ओपन हो गई है। इसमें आप स्मार्ट ट्रेडिंग कंपनी का है, करंट ट्रेडर्स पार्टी का नाम है और इसमें जो भी हमने ट्रांजैक्शन करी थी वो सारी की सारी ट्रांजैक्शन है ये जो पीडीएफ फाइल के अंदर सेव होकर हमारे सामने आ चुकी है, जितनी भी हमने एंट्री करी थी। अब हमें इस पार्ट इस जो पीडीएफ फाइल को ईमेल करना है या व्हाट्सअप करना है, तो हम इस फाइल को यहाँ से फाइल एज में जाके इसको सेव एज ए कॉपी हम डेस्कटॉप पर इसको सेव कर लेंगे।
ओके पर क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप पर करंट एड्रेस के नाम से इसको पीडीएफ फाइल में सेव करेंगे और इस ऑप्शन पर हम करेंगे यहाँ से सेव पर क्लिक। तो ये डेस्कटॉप पे सेव हो गई है। अब हमें ईमेल करने के लिए बोला गया है, तो हम, हम हमारे गूगल क्रोम को ओपन करेंगे। उसके बाद हमारी जो मेल आईडी है उसको हम ओपन करेंगे। उसके बाद हम इसमें फाइल को कंपोज करेंगे और उसके अंदर हम हमारे पास अब उसका ईमेल होना कंपलसरी है। तो हमारे पास जो भी ईमेल रहेगा हम उसका ईमेल आईडी हमारे पास उससे हम ले लेंगे अगर नहीं है। और उसके बाद में सब्जेक्ट में हम यहाँ पर डाल देंगे बी स्टेटमेंट टी एम स्टेटमेंट 2020-21। और उसके बाद में यहाँ से अब इस फाइल को हमको अटैच करना पड़ेगा इस ऑप्शन से। इसे हम यहाँ से अटैच पे क्लिक करेंगे तो हमारे से वो विंडो है जो ओपन हो जाएगी डेस्कटॉप। और डेस्कटॉप में से हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे करंट एड्रेस की पीडीएफ को और यहाँ से इसको करेंगे ओपन। तो जैसे ओपन करेंगे तो हमारे सामने ये इस तरीके की जो फाइल है ये यहाँ से अपलोड अब हो गई है। और इससे हम अगर आपको इसको टेक्स्ट बॉक्स में कुछ टाइप करना चाहो तो हम यहाँ से टाइप कर सकते हैं। और इसे हम यहाँ से डायरेक्टली अब करेंगे सेंड पर क्लिक। तो ये जो हमारी पीडीएफ फाइल है उस पार्टी को सेंड हो चुकी है। अगर आपको व्हाट्सअप करने के लिए बोला जाए तो दोस्तों व्हाट्सअप सिंपल इसी तरीके से करते हैं जैसे हम नॉर्मल चीज़ों के लिए, बातों के लिए हम व्हाट्सअप को यूज़ करते हैं। जैसे कि हमको इमेज है या कोई वीडियो अपलोड करते हैं व्हाट्सअप में, तो इसी तरीके से इस पीडीएफ फाइल को भी हम अपलोड कर सकते हैं। तो व्हाट्सअप के बारे में आपको कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सभी आप लोग व्हाट्सअप यूज़ करते ही हो। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी हो, अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर कर देना। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।